नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है कोटिल्या के यूट्यूब चैनल पर आए शुरू करते हैं दसका दम पहला कोशन आपके सामने है हाल ही में भारत ने अंत्रिक्ष छेत्र के इस स्टार्ट अप की सुविधा के लिए किस शहर में एक नई डिजाइन प्रयोकशाला इस्थाबित की है आपके चार आप्शन आपके सामने लिखे हुए है जिसका सही जवाब है फर्स्ट का ए यानि एहमदाबाद नेक्स कोश्चन हाल ही में सयुक्त राष्ट मानवा अधिकार परिशत के बावनवे सत्र में वार एंड वुमें किसके द्वारा लिखी गई है आपके चार आप्शन आपके सामने लिखे हुए है जिसका जवाब है सेकेंड का सी यानि डॉक्टर M.A. हसन आईए नेक्स आपके सामने लिखे हुए है जिसका सही जवाब है तीसरे का डी यानि सुमिल विकमसे दोस्तों सही तरीका यह होता है करेंट पढ़ने का जैसे आप देख रहें हम लगातार कोशन पढ़ने के बाद चार आप्शन के बाद हम सीधा आंसर बता रहे हैं आपका सही तरीका य आप यूट्यूब पर वीडियो को पॉस्ट कर दिए उसके बाद आपका जवाब सही रहता है तो बड़ी अच्छी बात है दर्वाइस आपने आपको नंबर दीजे कि 10 में से आपको कितने नंबर मिल रहे हैं चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं कोशन नंबर 5 की तरफ कोशन नंबर 4 की तरफ दीए कोशन नंबर 4 लिखा हुआ आपका एक दशक से अधिक समय के बाद ओलम्पिक स्वन पदक से किसे सम्मानित किया गया है चार आप्शन आपके सामने है जिसका सही जवाब है डी डी यानी लाशिंडा डेमस चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं कोशन नंबर 5 संयुक्त अरब अमीरात के राश्टपती ने हाली में किसे अपना उपाध्यक्ष निप्ट किया है चार आप्शन आपके सामने लिखा है जिसका सही जवाब है फिफ्ट का सी यानी शेख मनसूर आई दोस्तों कोशन नंबर 6 की तरफ बढ़ते हैं आगे कोशन नंबर 6 हीरो मोटो कॉप बोर्ड ने अपना मुख्यकारी अधिकारी निप्ट किया है चार आप्शन आपके सामने हैं जिसका सही जवाब है फिफ्ट का ए यानी निरंजन गुपता आई आगे बढ़ते हैं कोशन नंबर 7 नई दिल्ली में अंतर राष्टिये शून अपसिस्ट दिवस 2023 के दौरान कितने शहरों को अक्टूबर 2024 तक 3 स्टार कचरा मुक्त रेटिंग प्राप करने का लक्ष रखा गया है चार आप्शन आपके सामने हैं जिसका सही जवाब है 7 का A यानी 1000 एक हजार किस कंपनी ने प्रवीर सिनहा को उनके CEO और MD के रूप में फिर से निउप्त करने की मनजूरी दी चार आप्शन आपके सामने लिखे हैं जिसका सही जवाब है 8 का B यानी Tata Power कोशन नमबर 9 आपके सामने है द्रिश्चिता का अंतर राच्टी ये Transgender दिवस 2023 मार्च के किस दिन मनाये गया चार आप्शन आपके सामने है कोशन नमबर 9 का सही जवाब है आप्शन नमबर A यानी 31 मार्च लास्ट कोशन आपके सामने है जैपुर में बनने वाले भारत के दूसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का नाम किसके नाम पर रखा गया है चार आप्शन आपके सामने लिखा हुआ है और इसका सही जवाब है 10 का B यानी अनिल अगरवाल दोस्तों 10 का दम आपको कैसा लगा जरूर बताएं हम लोगों को लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें और इसी तरह की सारी अपडेट लेने के लिए हमारे चनल को जरूर सबस्क्राइब करें धन्यवाद